Welcome to Gurukulplex Daily Updates on 26 June. Daily update एक महत्वपूर्ण दिन। नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 26 जून। हर साल 26 जून को नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसे विश्व ड्रग दिवस के रूप में भी जाना जाता है। इस दिन का उद्देश्य नशीली दवाओं के दुरुपयोग से मुक्त दुनिया को प्राप्त करने में कार्रवाई और सहयोग को मजबूत करना है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार 7 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी के संकल्प बयालीस बटा एक सौ बारह द्वारा महासभा ने 26 जून को नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया, जो नशीली दवाओं के दुरुपयोग से मुक्त अंतर्राष्ट्रीय समाज के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कार्रवाई और सहयोग को मजबूत करने के अपने दृढ़ संकल्प की अभिव्यक्ति के रूप में है। 2024 के लिए विषय साक्ष्य स्पष्ट है, रोकथाम में निवेश करें है। डेली अपडेट दो महत्वपूर्ण दिन। अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय दिवस 26 जून। 12 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 26 जून को अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित करने के लिए एक प्रस्ताव अपनाया। संयुक्त राष्ट्र के प्रस्ताव को अपनाना यह स्वीकार करने की दिशा में एक आवश्यक कदम था कि यातना और अमानवीय व्यवहार सार्वभौमिक रूप से अवैध होना चाहिए। यह दिन दुनिया भर के देशों, नागरिक समाजों और व्यक्तियों से यातना के पीड़ितों और प्रताड़ित लोगों को अपना समर्थन देने के लिए मनाया जाता है। संयोग से अत्याचार के पीड़ितों के समर्थन में पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस उन्नीस सौ अट्ठानवे में मनाया गया था, जिसने मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की पचासवीं वर्षगांठ को चिह्नित किया था। डेली अपडेट तीन नियुक्ति। E S A F S F B प्रमुख Paul Thomas Sa-Dhan के अध्यक्ष चुने गए। E S A F small finance bank के एमडी और सीईओ Paul Thomas को Sa-Dhan के बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया है, जो माइक्रोफाइनेंस और इम्पैक्ट फाइनेंस संस्थानों का एक संघ है। थॉमस अब तक एसोसिएशन के सह-अध्यक्ष थे। सोसाइटी अधिनियम 1860 के तहत पंजीकृत एसोसिएशन ने एक बयान में कहा कि मुथूट माइक्रोफिन के सीईओ सदफ सईद और कैश फॉर माइक्रो क्रेडिट के प्रबंध निदेशक मुकुल जायसवाल Sa-Dhan के सह-अध्यक्ष और आईडीएफ फाइनेंशियल सर्विसेज के अध्यक्ष वी एन सलीमत कोषाध्यक्ष होंगे। सईद को 21 जून को आयोजित एसोसिएशन की वार्षिक आम सभा की बैठक में Sa-Dhan के बोर्ड में दूसरे कार्यकाल के लिए फिर से चुना गया है।
डेली अपडेट चार नियुक्ति। Sony Pictures Networks India ने Gaurav Banerjee को नया MD और सीईओ नियुक्त किया। Sony Pictures Networks India SPNI ने घोषणा की है कि Gaurav Banerjee 26 अगस्त 2024 को या उससे पहले नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ होंगे, जो नियामक अनुमोदन के अधीन हैं। बनर्जी एनपी सिंह की जगह कार्यभार संभालेंगे। 20 से अधिक वर्षों के अनुभव के साथ Gaurav Banerjee सामग्री निर्माण और रणनीतिक नेतृत्व में एक अनुभवी पेशेवर हैं। उन्होंने पहले हिंदी एंटरटेनमेंट और डिज्नी प्लस हॉटस्टार के लिए सामग्री प्रमुख के रूप में और स्टार भारत हिंदी और अंग्रेजी मूवीज, किड्स और इंफोटेनमेंट और क्षेत्रीय पूर्व के लिए बिजनेस हेड के रूप में कार्य किया। डेली अपडेट पाँच राष्ट्रीय। डॉ जितेंद्र सिंह ने One Week One Theme ओ what अभियान का शुभारंभ किया। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी और पृथ्वी विज्ञान राज्य मंत्री डॉ जितेंद्र सिंह ने 24 जून को विज्ञान और प्रौद्योगिकी की विभिन्न धाराओं में भारत की हालिया सफलता की कहानियों को प्रदर्शित करते हुए One Week One Theme ओ what अभियान शुरू किया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री ने इस पहल के पीछे के उद्देश्य पर प्रकाश डाला, प्रयोगशालाओं में हो रही प्रगति और नए विकास के बारे में नागरिकों के बीच जागरूकता पैदा करना, उन्हें रोजगार के नए अवसर प्रदान करके लाभान्वित करना, एमएसएमई, स्टार्टअप, स्वयं सहायता समूहों, एसएचजी, वैज्ञानिकों, शोधकर्ताओं जैसे हितधारकों को उद्योग के साथ जोड़ते हुए और उसकी मदद के जरिए सशक्त बनाना है। डेली अपडेट छह रैंक और रिपोर्ट। सैंडपी ने वित्त वर्ष 25 के लिए भारत के जीडीपी विकास अनुमान को 6.8 परसेंट पर बरकरार रखा। सैंडपी ग्लोबल रेटिंग्स ने उच्च ब्याज दरों और कम राजकोषीय प्रोत्साहन के कारण गैर कृषि क्षेत्रों में मांग में कमी का हवाला देते हुए वित्त वर्ष 25 के लिए भारत के लिए अपने विकास पूर्वानुमान को 6.8 प्रतिशत पर बरकरार रखा है। सैंडपी ने चीन के लिए अपने सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि का अनुमान 2024 के लिए 4.6 प्रतिशत से बढ़ाकर 4.8 प्रतिशत कर दिया, लेकिन जून तिमाही में अनुक्रमिक मंदी की उम्मीद की। रेटिंग एजेंसी को उम्मीद है कि भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई चालू वित्त वर्ष में अपनी नीतिगत दर को मौजूदा छः पाँच फीसदी से घटाकर छह फीसदी कर देगा। इसके अतिरिक्त यह 2025 से 26 और 2026 से 27 में उधार दर में क्रमशः 5.5 प्रतिशत और 5.25 प्रतिशत की कटौती का अनुमान लगाता है।
डेली अपडेट सात रैंक और रिपोर्ट। Uttar Pradesh Compressed Biogas उत्पादन में भारत में अग्रणी। दिल्ली स्थित think tank Centre for Science and Environment C S E की एक रिपोर्ट के अनुसार Uttar Pradesh भारत के अक्षय ऊर्जा परिदृश्य में एक उल्लेखनीय स्थिति रखता है, जिसमें देश के Compressed Biogas उत्पाद सी बी जी का 24 प्रतिशत उत्पादन करने की क्षमता है। विशेषज्ञों ने बताया कि यूपी संभावित रूप से sustainable alternative towards affordable transportation scheme के तहत देश भर में कल्पना किए गए 5000 संयंत्रों में से 1000 सीबीजी परियोजनाओं को स्थापित कर सकता है, जो इसके अधिशेष फीडस्टॉक का केवल 20 प्रतिशत है। इन आशाजनक आंकड़ों के बावजूद इस क्षेत्र को महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। डेली अपडेट आठ योजनाएं और समितियां। J.P Nadda ने राष्ट्रीय स्टॉप डायरिया अभियान 2024 शुरू किया। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा ने नई दिल्ली में एक समारोह में राष्ट्रीय स्टॉप डायरिया अभियान 2024 का शुभारंभ किया। उन्होंने स्वास्थ्य राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल और प्रताप राव जाधव की उपस्थिति में बच्चों को ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट ओआरएस और जिंक की गोलियां वितरित करके अभियान की शुरुआत की। दो महीने का यह अभियान पहली जुलाई से शुरू होकर 31 अगस्त तक चलेगा। स्टॉप डायरिया अभियान के पीछे का लक्ष्य बचपन के दस्त के कारण शून्य बाल मृत्यु प्राप्त करना है। डेली अपडेट नौ खेल। तीरंदाजी विश्व कप 2024 चरण तीन में भारतीय तीरंदाजों का दबदबा। तुर्की के अंताल्या में तीरंदाजी विश्व कप 2024 चरण तीन हाल ही में संपन्न हुआ, जिसमें भारतीय तीरंदाजों ने अपने असाधारण कौशल का प्रदर्शन किया और कई पदक जीते। वर्ल्ड आर्चर द्वारा आयोजित इस प्रतिष्ठित कार्यक्रम में भारत की टीम ने चार पदक, एक स्वर्ण, एक रजत और दो कांस्य के साथ प्रभावशाली प्रदर्शन किया। 22 वर्षीय धीरज बोम्मादेवरा भारत के लिए एक स्टार के रूप में उभरे, जिन्होंने रिकर्व स्पर्धाओं में दो कांस्य पदक हासिल किए। भजन कौर के साथ मिलकर बोम्मदेवरा ने मिश्रित रिकर्व स्पर्धा में दूसरा कांस्य पदक हासिल किया। डेली अपडेट दस राज्य। प्र। सरकार ने राज्य के सभी जिलों में एक पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना को मंजूरी दी।
Madhya Pradesh में पहली जुलाई को प्रदेश के सभी पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का औपचारिक उद्घाटन किया जाएगा। मंत्रालय में उच्च शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि पीएम एक्सीलेंस कॉलेज जिले का गौरव होगा। उन्होंने आगे कहा कि राज्य ड्रोन नीति लेकर आएगा। एक रणनीति तैयार की जानी चाहिए और उच्च शिक्षा, उद्योग और अन्य क्षेत्रों में ड्रोन के उपयोग पर काम किया जाना चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि युवाओं की रुचि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और एविएशन की ओर बढ़ रही है, इसलिए इन विषयों की बेहतर शिक्षण व्यवस्था सुनिश्चित की जाए।